कार्टिक क्रेश्न पक्च की तुरुदधी इडिती खेदिन धंतिरश्का पर पूरी श्रधा बबिश्वाश के साथ मनाया जाता है धनवंतरी के अलावा इस दिन देवी लच्मी और धन के देपता कुवेर की भी पूजा करनी की मानता है इस दिन को मनाने के पीछे धनवंतरी के जन लेने की कथा के अलावा इसके बारे में एक दूसरी कहानी भी पिरचलित है कहा जाता है कि एक समय भगवान बिश्वाश के लिए आ रहे थे तब लच्मी जी ने भी उनके साथ चलने का आवर किया तब बिश्वाश जी ने कहा कि यदि मैं जो बात कहूं तुम अगर वैसा ही मानो तो फिर चलो तब लच्मी जी उनकी बात मान गई और भगवान बिश्वाश के साथ भू मंदल पर आ गई कुछ देर बाद एक जगे पर पहुँचकर भगवान बिश्वाश ने लच्मी जी से कहा कि जब मैं ना आऊं तुम यहां ठहरो मैं लच्छड दिशा की ओर जा रहा हूं तुम उधर मत आना विश्वाश जी के जाने पर लच्मी जी के मन में कोतु हल जागा कि आखिर लच्छड दिशा में ऐसा क्या रहस है जो मुझे मना किया जा रहा है और भगवान श्यम चले गए लच्मी जी से ना रहा गया और जैसे ही भगवान आगे बढ़े लच्मी जी पीछे पीछे चल पड़ी कुछ ही आगे जाने पर उन्हें सर्सों का एक खेट दिखाई दिया जिसमें खूब फूल लगे थे शर्सों की सुबा देखकर हुए मंदर मुग्द हो गई और फूल तोड़कर अपना शिंगार करने के बाद आगे बढ़ी आगे जाने पर एक गन्ये के खेट में लच्मी जी गन्ये तोड़कर रश चूसने लगी उसी शड़ पिष्णु ज आए और यहां देखकर लच्मी जी पर नाराज होकर उन्हें शिराब दे दिया और फिर उन्हें तुम्हें इधर आने से मना किया था कि पर तुम ना मानी और किशान की चोरी का अपराद कर बैठी अब तुम इस अपराद के जुर्म में इस खिसान की 12 वरस सक सेवा करो ऐस सोई बनाना तब तुम जो मांगोगी मिलेगा किशान की पतनी ने ऐसा ही किया पूजा के प्रभाव से लच्मी जी की किरपासे किशान का घर दूसरे ही दिन से अन धन रतन स्वर्ण आदी से भर गया लच्मी जी ने किशान को धन धान से पूड कर दिया किशान के 12 बरस नहीं ठहरती, इनको बड़े बड़े नहीं रोक सके, इनको मेरा स्राप था कि इसलिए बारवरस से तुम्हारी सेवा कर रही थी, तुम्हारी बारवरस सेवा का समय पूरा हो चुका है, किशान हट पूरबक बोला कि नहीं, अब मैं लच्चमी जी को नहीं जाने दूंगा, त एक तामे के कलस में रुपे भर कर मेरे लिए रखना मैं उस कलस से निवास करूँगी किन्तु पूजा के समय में तुम्हें दिखाई नहीं दूँगी इस एक दिन की पूजा से बर्ष भर्ज में तुमारे घर में नहीं जाओंगी यह कहकर हो है दीपकों के प्रिकास के साथ दसों दिसाओं में फैल गई अगले दिन किशान ने लचमी जी की कता अनुशार पूजन किया और उसका धर धन धान से पूड़ हो गया इसी वज़े से हर तेरस के दिन लचमी जी की फूजा होने लगी